हेलो गुड मॉर्निंग सभी को, मैं आपका दोस्त Mukesh Mistri online agriculture course में स्वागत है। दोस्तों आज हम डिस्कशन करेंगे पपीता कल्टीवेशन के बारे में, ठीक है। पूरे जो पपीता है उसके खेती के बारे में डिस्कशन करेंगे बहुत ही अच्छे से, एकदम सिस्टमेटिक रूप से, ठीक है। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए और अपने दोस्तों, फ्रेंड या क्लासमेट जो भी है उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे उन्हें भी कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए आज का सेशन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए पपीता के बारे में कि उसका जो वनस्पति नाम होता है, मीन्स बॉटनिकल नेम होता है, वो आपका क्या होता है, कैरिका पपाया होता है। क्या होता है, कैरिका पपाया होता है। मेरे साथ बोलते चलिए, ऐसे ही याद हो जाएगा, ठीक है। अब उसका फैमिली की बात करें, कुल, वो कौन सा कुल से बिलोंग करता है, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपका कैरी केसी जो फैमिली है उससे बिलोंग करता है। इसका उत्पत्ति स्थान की बात करें तो उष्ण अमेरिका मीन्स ट्रॉपिकल अमेरिका, ठीक है, ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल अमेरिका। कभी-कभी ऐसे भी आता है कि ये आपका ऑप्शन में नहीं दिया जाता, इसका जगह मेक्सिको भी लिखा जाता है। क्या आता है, मेक्सिको। तो इसका उत्पत्ति स्थान कहाँ पे है, मेक्सिको है। तो ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा और कुछ बातें याद रखेंगे, जैसे इसका क्रोमोसोम कितना होता है, ठीक है, इसका जो क्रोमोसोम है वो कितना होता है, तो two N equal to eighteen means अट्ठारह होता है। ये भी याद रखेंगे कि इसका क्रोमोसोम कितना होता है, अट्ठारह होता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। अब बात करें कि इसका जो फल का प्रकार होता है कैसा होता है, बेरी होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है कि पपीता का जो फल का प्रकार है कैसे, तो बेरी टाइप का है, ठीक है। अब खाए जाने वाले भाग, ठीक है, पपीता के कौन सा भाग को खाते हैं, तो हम लोग आपका कौन सा भाग को खाता है, यहाँ पे गलत दिया है, पेरिकार्प नहीं खाता है, इसका मीजोकार्प खाता है, ठीक है, ये गलत लिखा है, ठीक है। याद रखेंगे जो पपीता है उसका कौन सा भाग करता है, हम लोग मीजोकार्प खाते हैं, मीजोकार्प खाते हैं, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे गलत दिया है, ठीक है। ये कैसा है, एक परपरागण है, मतलब क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होता है। कैसे क्रॉप होते हैं, क्रॉस पॉलिनेटेड होते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे क्या बता रहा है कि पपीता उष्ण कटिबंधीय पादा वाले, ठीक है, जो पाले है ना, पाले के प्रति क्या होता है, ये सेंसिटिव होता है, एक बात याद रखेंगे, ठीक है। पाले होंगे तो उससे जैसे फ्लोरिंग आता है, ठीक है, फ्लोरिंग जैसे फुटिंग फ्रूटिंग आना स्टार्ट हो जाता है ना, उस टाइम यदि पाले पड़ता है तो बहुत ज़्यादा लॉसेस हो जाता है, ठीक है। वाटर लॉगिंग कंडीशन होगा, इससे भी क्या होता है, आपका जो पपीता है उसका जड़े जड़ सड़ जाता है, जिससे प्लांट भी आपका क्या हो जाता है, ख़राब हो जाता है। इसके अलावा आपका विंड, ठीक है, जो हवा है, हवा भी तेज़ जहाँ पे ज़्यादा तेज़ चलता है वहाँ पे पपीता लगाएंगे तो भी वो नुकसान हो जाए, क्योंकि वो सिंगल स्टेम होता है, ठीक है, और उतना ताकत भी नहीं होता है, उसके अंदर खोखला टाइप का होता है, उससे भी वो गिर जाते हैं। तो ये सब उसको इफेक्ट करता है। क्या क्या है, पाले है, वाटर लॉगिंग है, हवा है जिसको विंड बोलते हैं, ठीक है, ये सब उसके लिए हानिकारक है, ठीक है। आगे बात करें जो पपीता है ना, उसके कच्चे फलों में Papain पाया जाता है, ठीक है। देखना जैसे आप क्या करते हो, आ, पपीता काटते हो, ठीक है, अनराइप फ्रूट मतलब जो अभी तक पका नहीं है, ठीक है। मैंने इसके लिए एक स्पेशली पपीता के साथ ही वीडियो बनाया था, इसको मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूंगा, आप देख सकते हो कि Papain कैसे दिखता है, ठीक है। जैसे अब अनराइप फ्रूट मतलब जो अपरिपक्व जो फल होंगे उस पर आप देखना नाखून से चीरा लगाएंगे तो Papain दूध जैसे सफ़ेद जैसे एक पदार्थ निकालते हैं, जिसके क्या, जिसे क्या बोलते हैं, Papain बोलते हैं, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे Papain। आगे जो पेट के रोगों में लाभदायक है, जो पेट के जो रोगी होते हैं, जिनके पेट में प्रॉब्लम होता है, उन रोगियों के लिए ये लाभदायक होता है, ठीक है। इसलिए जिसका भी पेट में दर्द हो तो उसे Papain खाने के लिए आप रिक्वायरमेंट कर सकते हैं, ठीक है, याद रखेंगे Papain। आगे एक क्वेश्चन में पूछा था कि Papain किससे रिलेटेड है, तो आपका पपाया से, ठीक है। अब बात करें पपीता में पीला रंग। अब बात करें जो पपीता में पीला रंग आता है वो किसके कारण आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। जो पपीता है उसका पीला रंग किसके कारण होता है, तो आपका कैरिका जेंथिन के कारण होता है। किसके कारण होता है, कैरिका जेंथिन के कारण होता है, ठीक है। छोटा छोटा पॉइंट याद रखेंगे। और जो Bsc 2nd year में है उनके लिए तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि अभी एक नंबर zero point five number का क्वेश्चन आता है, बहुत ही दिक्कत होता है, ठीक है। आगे बात करें डायोसियस, ठीक है। एक होता है डायोसियस, एक मोनोसियस, एक गायनोडायोसियस, अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं डायोसियस पहले किसको बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। डायोसियस में क्या होंगे, दो जो नर और मेल होंगे वो अलग अलग पौधों में होंगे। मोनोसियस में क्या होंगे, एक ही प्लांट में होंगे, बस इतना ही डिफरेंट होता है। अब एक एक करके देखते हैं, पहले मोनोसियस को देखते हैं। पौधे हैं इसलिए इसमें नर व मादा, ठीक है, नर जो नर होंगे और जो मादा होंगे, पौधों का अनुपात कितना होंगे, दस रेशियो वन में रखा जाता है, ठीक है, डायोसियस में। और डायोसियस में क्या होता है, मेल और फीमेल अलग अलग प्लांट में प्रेजेंट होते हैं, जबकि मोनोसियस में एक ही प्लांट में प्रेजेंट होता है। एक डेफिनेशन टाइप का हो गया। अब मोनोसियस में जो, जो आपका डायोसियस होता है, ठीक है, वो डायोसियस होते हैं, उसमें जो, जो आपका मादा मीन्स फीमेल और नर मीन्स जो मेल है, उस पौधों उसमें जो अनुपात रखते हैं कितना, दस रेशियो एक के रेशियो में रखा जाता है, ठीक है। याद रखेंगे कि पपीता में जो डायोसियस है उसमें, आ, फीमेल और मेल का रेशियो कितना होता है, दस रेशियो वन। कभी कभी क्या होता है, नर को ना एग्जाम में पहला दिए थे बोलते हैं नर और अनुपात मादा बोलते थे, तो बच्चे क्या करते हैं, ये पढ़ के जाते हैं दस रेशियो वन, तो वहाँ पे गलत कर देते हैं। वो ये चीज़ नहीं देखते कि नर है कि मादा है, ठीक है। तो अपने बुक में जो पढ़ा है उसको देखेंगे, क्वेश्चन आपको घुमा के भी दे सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे बता रहा है कि पपीता जो है उसको मई से सितंबर तक फूल आते हैं, ठीक है। पपीता में फ्लावर जो है, पुष्प है, वो कब तक आते हैं? तो मई से सितंबर तक फूल आते हैं, ठीक है। याद रखेंगे फ्लावर कब आता है? तो मई से सितंबर तक। आगे पपीता में जो प्रवर्धन मीन्स प्रोपेगेशन करते हैं, किससे करते हैं? बीज द्वारा करते हैं, ठीक है। ये पपीता एक ऐसे प्लांट है जिसको केवल और केवल बीज से ही प्रोपेगेशन किया जाता है। अब बीज से क्या जाता है मतलब क्या, सेक्सुअल ये क्या है, सेक्सुअल है, ठीक है। एक सेक्सुअल होता है, एक असेक्सुअल होता है। असेक्सुअल में क्या होता है, आपका जो प्लांट के वेजिटेटिव पार्ट से प्रोपेगेशन करते हैं, और जो सेक्सुअल होंगे वो सीड से, इसलिए याद रखेंगे आपका जो पपाया है वो एक सेक्सुअल पौधा होता है, ठीक है। और ये किससे करता है, बीज से करते हैं। क्योंकि बीज कब बनेगा, जब उसमें सेक्सुअल का प्रोसेस होगा तब जाकर उसमें बीज बनेगा। तो और पपीता में केवल बीज द्वारा ही प्रोपेगेशन किया जाता है, इसके अलावा किसी भी मेथड से नहीं किया जाता है। सिंपल सा है, ठीक है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। परंतु आजकल टिश्यू कल्चर द्वारा भी पौधों तैयार किया जाता है, ठीक है। आज अभी रिसेंटली देखा जाए कि पपीता को टिश्यू कल्चर के द्वारा भी किया जाता है, ठीक है। मेनली आपका याद रखेंगे सीड द्वारा किया जाता है, ठीक है। अब देखिए उस टाइम हमने बताया था गाइनोडायोसिस होता है, ठीक है, और एक डायोसियस होता है, इसके अलावा मोनोसियस भी होता है, ठीक है। मोनोसियस और, और जो डायोसियस है उसका डेफिनेशन मैंने बता दिया, ठीक है। गाइनोडायोसिस का थोड़ा लंबा है, ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। उसको हम अलग से एक वीडियो में आपको दिखाएंगे किस प्रकार से गाइनोडायोसिस होते हैं, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन में पूछा था कि जो आपको गाइनोडायोसियस है उसमें बीज की मात्रा कितना चाहिए, तो आपका 250 से 300 ग्राम पर हेक्टर, ठीक है, ठीक है, ये याद रखेंगे ग्राम में होगा, ठीक है, केजी में मत करना। देखा जाए आप यहाँ पे केजी लिखा है तो केजी मार देंगे फिर गलत हो जाएगा, ठीक है। ये कैसा होंगे आपका ढाई सौ से, ठीक है, ढाई सौ से तीन सौ ग्राम पर हेक्टर की हिसाब से, किसमें, गाइनोडायोसियस में। अब बात करें डायोसियस में कितना, तो डायोसियस में 400 से 500 ग्राम पर हेक्टर आपको सीड रेट की आवश्यकता होती है, ठीक है। गाइनोडायोसियस में कम और डायोसियस में ज़्यादा होता है। डाई और डाई से याद रखेंगे डबल, ठीक है, ज़्यादा सीड मात्रा चाहिए, ऐसे करके याद रख सकते हो। 400 से 500 ग्राम पर हेक्टेयर यूनिट को जरूर ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, आगे बता रहे कि पपीता का जो नर्सरी है, ठीक है, जो नर्सरी तैयार करते हैं हम लोग पपीता के लिए, ठीक है, वो नर्सरी अब कब करेंगे, अप्रैल से मई में किया जाता है, ठीक है, टाइमिंग को याद रखेंगे। तथा दो महीने में पौधे रोपण हेतु तैयार हो जाते हैं। पौधे कितना महीने में तैयार हो जाते हैं, दो महीने में, ठीक है, ठीक है। इसका पौधों का जो रोपाई का अच्छा समय है जू आपका जुलाई से अगस्त मंथ में, ठीक है। याद रखेंगे कि पपीता का सोइंग मीन्स रोपण कब किया जाता है, तो जुलाई से अगस्त मंथ में किया जाता है, ठीक है। उपज की बात करें तो चालीस से पचास किलोग्राम प्रति जो आपका जो पपाता सॉरी पपाया है, ठीक है, पपाया का जो प्रोडक्शन है, उत्पादन है, वो एक पौधों से 40 से 50 केजी पर पौधे पर ईयर, ठीक है, प्रति वर्ष, ठीक है, मतलब एक प्लांट से आपका कितना पौधा, मतलब पौधा नहीं सॉरी, आपका फल 40 से 50 केजी पर प्लांट में पर ईयर, मतलब एक साल में एक प्लांट कितना देगा आपका, लगभग 40 से 50 केजी पर हेक्टेयर नहीं, ये हेक्टेयर में नहीं होगा, ये आपका किसमें होगा, पर प्लांट होगा। याद रखेंगे, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएँगे कि आप सोचेंगे अरे ये आपका क्या पर हेक्टेयर है, तो पर हेक्टेयर नहीं है, पर प्लांट है, पर पौधा है, ठीक है। एक पौधों से आपका कितना, आपका 40 से 50 केजी, ठीक है। आगे बात करें पूसा नन्ना किस्म को one point two five into one point two five metre, ठीक है, ये याद रखेंगे। तो ये कौन सा, अब देखिए इसमें one point two five, one point two, मतलब ये स्क्वायर सिस्टम से लगाया जा रहा है। ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि पूसा नन्ना को कौन से आपका लेआउट से लगाया जाता है, तो आपका स्क्वायर सिस्टम से लगाया जाता है। किससे, स्क्वायर, स्क्वायर सिस्टम से लगाया जाता है किसको, पूसा नन्ना को। ये क्या है, ऐसा एक डॉर्फ वैरायटी, मतलब छोटी बौनाधर, ठीक है, बौनाधर पौधा होता है, ठीक है। अब इसमें एक हेक्टेयर में कितना पौधा चाहिए आपका, 6000 प्लांट पर हेक्टेयर के हिसाब से चाहिए कि इसमें पूसा नन्ना बहुत इंपॉर्टेंट वैरायटी है। वैरायटी पूछा जाता है कि पूसा नन्ना किसका वैरायटी है। आगे बात करें सामान्य दूरी, यदि हम नॉर्मल देखेंगे तो two into two metre square में पौधों को लगाए, ये भी कैसे होंगे आपका स्क्वायर सिस्टम होंगे, ठीक है। स्क्वायर सिस्टम में क्या होता है, रो टू रो और प्लांट टू प्लांट का जो डिस्टेंस है वो आपका सेम होता है, ठीक है। आगे बात करें पपीता की बुआई हेतु उर्वरक कैसे, ठीक है, जो आपका मृदा है वो कैसा होना चाहिए, दोमट मिट्टी होना चाहिए और फर्टाइल लोमी होना चाहिए, ठीक है, अच्छा फर्टाइल होना चाहिए तो उपयुक्त माना जाता है किसके खेती के लिए, तो पपाया के खेती के लिए, ठीक है। अब कुछ अपन इसका कुछ वैरायटी देखते हैं, किसमें देखते हैं, ठीक है। हमने अलग-अलग देखे हैं, जिसमें हमने देखे थे कि जो एक होता है गाइनोडायोसियस और एक डायोसियस, ठीक है, दोनों का अलग-अलग वैरायटी देखेंगे, ठीक है। जो आपका ये ऐसे पूछा था, अलग-अलग वैरायटी का ही पूछा था कि गाइनोडियस का कौन सा वैरायटी है, डायोसियस का कौन सा वैरायटी है, ठीक है, पूसा नन्ना कैसे है, ऐसे करके पूछा जाता है, ठीक है। तो जैसे आपका क्या है पूसा जॉय, पूसा मेजेस्टी, ठीक है, एक कहानी याद रखिए, याद रखेंगे तो चलिए मेरा बात छोटा सा बात मानिए, देखिए आप कभी भी नहीं भूलेंगे, आपका 100% क्या हो जाएगा मस्तिष्क में आपका जो वैरायटी है वो बैठ जाएगा, ठीक है। बस मेरा बातों को सुनते जाइए, ठीक है। क्या हुआ, मेरा एक दोस्त था, ठीक है, क्या था, दोस्त था, ठीक है, उसका नाम क्या था, सूर्य। पहले कहानी याद रखिए, कहानी से ही आपको वैरायटी याद हो जाए, ठीक है। क्या था, मेरा एक दोस्त का नाम सूर्य है, ठीक है। अब सूर्य क्या हुआ, वो जेआरएफ में सिलेक्शन हो गया, ठीक है। किसमें सिलेक्शन हो गया, जेआरएफ में सिलेक्शन हो, कहाँ पे, आपका थाईलैंड में सिलेक्शन हो गया। कहाँ पे, थाईलैंड में, ठीक है। अब वो अकेला जाने का उसका मन नहीं कर रहा है, उतना दूर है थाईलैंड, कैसे जाऊँ। तो वो क्या किया, अपना जो दोस्त था, कौन था उसका, और एक दोस्त था जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था आपका हनी ड्यू। क्या था, हनी ड्यू। अब सूर्य अपने दोस्त के साथ कहाँ गया, थाईलैंड। किसको लेके, हनी ड्यू को लेके। किसको लेके, हनी ड्यू को लेके। अब वहाँ पे जाके क्या करता, जैसे रात हो जाता था तो सो जाता था, तो आपका जो हनी ड्यू है वो सो जाता था, ठीक है। हनी तो सो जाता था, बट वो जो आपका सूर्य था वो क्या करता था, एकदम सनराइज तक रात भर, ठीक है, डेली मजा करता था। डेली क्या करता था, मजे करता था। डेली सनराइज मतलब सूर्य उदय तक मजा करता था डेली, ठीक है। देखिए कहानी सिंपल सा है। पहले क्या बताया मैंने कि सूर्य मेरा एक दोस्त था, ठीक है, वो अब थाईलैंड में उसका सिलेक्शन हो गया। जैसे थाईलैंड में सिलेक्शन हो गया, उसके साथ कौन गया, आपका हनी गया, ठीक है। अब हनी तो रात में सो जाता था वहाँ पे जाके, बट वो रात भर डेली क्या करता था, मजा करता था सनराइज तक, जब तक सूर्य नहीं उठता। तो एक दिन उसको पता चल जाता है हनी को, अरे तू तो डेली मजा करने जाता है, मेरे को बुलाता नहीं है, तो गुस्सा हो जाता है और वो कहाँ पे चले जाता है, फिर ताइवान में चले जाता है। वहाँ से कहाँ पे चले जाता है, ताइवान में चले जाते हैं। तो चलिए एक एक करके आप दिखाते हैं आपका कौन कौन। जैसे मैंने बोला क्या, डेली, पहले बताया सूर्य, तो सूर्य एक जो वैरायटी है किसका है, याद रखेंगे, सूर्य किसका वैरायटी है, आपका पपीता का है। मैंने बताया सूर्य किसको ले गया था, आप यहाँ पे देखिए एक आपको दिखाते हैं, यहाँ पे पूछा मेजेस्टी है, ठीक है। मैं बोला था मजा करता है डेली, बताया था ना, तो मेजेस्टी आ जाएगा, मजा से मेजेस्टी, ठीक है। एक एक करके देखिए, मैं वैरायटी पूरा आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि सूर्य सबसे पहले कौन था, सूर्य एक मेरे फ्रेंड था, वो कहाँ पे गया था, आपका थाईलैंड में गया था, कि यहाँ पे नहीं लिखा है, आप लिख लेंगे थाईलैंड, ठीक। अच्छा रेड जो आपका रेड लेडी है उसी को क्या बोलता है, थाईलैंड बोलता है, ठीक है। विदेशी इसको थाईलैंड, थाईलैंड नहीं बोलते हैं, ठीक है, तो याद रखेंगे, ठीक है। तो सूर्य एक वैरायटी का कहाँ पे गया था, थाईलैंड। किसको लेके गया था, हनी ड्यू। तो कर्क हनी ड्यू किसका वैरायटी है, आपका हनी पपीता, पपीता का है, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बताया था, किसको ले गया था, वो आपका हनी ड्यू को ले गया था। और ये एक बात और याद रखें, वहाँ पे जैसे गया था ना, उसने एक रूम बुक किया था, वो किसके नाम से, कोच थ्री के नाम से एक बुक रूम बुक किया था, ये भी याद रखें, coach three, C O means coach three जो रूम बुक किया था उसमें रहता था हनी ड्यू और सूर्य। अब उसके बाद क्या हुआ, वो डेली क्या था मजा का, उस साइड में मैंने देखा था मेजेस्टी, मेजेस्टी, ठीक है, मेजेस्टी जो वैरायटी है वो किसका है? आपका पपीता का है। डेली मजा करता, डेली से क्या होगा? डाय आपका डेलिशियस, डेलिशियस एक वैरायटी है, पूसा डेलिशियस। पूछा जाता है कि पूसा डेलिशियस किसका वैरायटी है, ठीक है, डेलिशियस, ठीक है, पूसा डेलिशियस किसका वैरायटी है, तो वो भी आपका पपीता का है। डेली मजा करता था, मेजेस्टी है, ठीक है। उसके बाद सनराइज तक, मतलब सूर्य सनराइज रोज, मतलब सूर्य उगने तक डेली मजा करता था। फिर उसको एक दिन गुस्सा आ जाता, फिर वो कहाँ पे आता? ताइवान में आया। तो सारे वैरायटी याद हो गए, कहानी याद रखना है बस, ऐसे ही याद हो जाएगा, ठीक है। देखो एक बार फिर से बताता हूँ, सूर्य था, उस जे में सिलेक्शन हो गया, कहाँ हो गया था? थाईलैंड गया था। किसको लेके गया था? हॉनी को लेके गया था। हॉनी से हॉनी ड्यू हो गया, ठीक है। वहाँ पे जाके एक रूम बुक किया, जो रूम किसके नाम से था? कोच थ्री के नाम से था, ठीक है। वो डेली रात को क्या सनराइज तक, मतलब सनराइज सोलो, ठीक है, मजा करता था डेली। डेली से डायलोसियस, पूछा डायलोसियस, और मजा से पूछा मेजेस्टी। तो ये वैरायटी याद हो गया आपका, ठीक है। कहानी याद रखेंगे तो लॉन्ग टाइम तक याद रहेगा, ऐसे पढ़ोगे तो भूल जाने का बहुत दिक्कत होता है, ठीक है। बहुत लोग हैं जो ऐसे याद कर लेते हैं। आगे देखते हैं, आगे इसका कुछ डायोसियस वैरायटी, अभी जो हमने देखे वो कैसा है आपका? गाइनोसियस है, ठीक है। इसका कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे देखिए सोलो राइस का इसमें बहुत ज़्यादा कैरोटीन, ठीक है, अधिक कैरोटीन युक्त किस्म है, ठीक है, इसको याद रख सकते हैं। रेड लेडी मिस थाईलैंड एक विदेशी किस्म है, ठीक है। ये देखिए पूछा डेलिशियस भी है यहाँ पे, मैंने तो देखा ही नहीं, ये भी है आपका, ठीक है। तो इतना सारा वैरायटी हो गया, बस कहानी याद रखिए। अब डायोसियस वैरायटी की बात करें, ठीक है, जिसमें नर की आवश्यकता होती है, ठीक है। डायोसियस मतलब जिसमें प्लांट नर और मेल, जो मेल और फीमेल है दोनों ही क्या होंगे, एक ही प्लांट में प्रेजेंट होंगे, उसमें डायोसियस बोलेंगे, ठीक है। अब पूसा जॉइंट, इसमें जैसे पूसा जॉइंट है, ठीक है, पूसा डॉर्फ है, पूसा नन्ना है, कोच थ्री है, ठीक है, कोच फाइव है, ठीक है, ये सब आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट वैरायटी याद रखेंगे, ठीक है। ये जो आपका सी ओ थ्री, इसमें बहुत ज़्यादा Papain पाया जाता है, ठीक है। कभी कभी ऐसा ही पूछा था कि पपीता के कौन से वैरायटी में सबसे ज़्यादा Papain पाया जाता है, तो आपका सी ओ फाइव में पाया जाता है। पूसा नन्ना एक डॉर्फ वैरायटी है, ठीक है, जिसका स्पेसिंग कितना one point two five into one point two five. कितना प्लांट चाहिए आपका? छः हज़ार प्लांट पर हेक्टेयर चाहिए। एक हेक्टेयर से एक प्लांट से कितना प्रोडक्शन देता है? चालीस से पचास के जी पर हेक्टेयर। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कुछ वैरायटी मतलब पॉइंट है जिसको एग्जाम में पूछा जाता है। क्रोमोसोम कितना होता है आपका? अट्ठारह होते हैं। कैरिका पपाया उसका क्या है बॉटनिकल नेम, कैरिकेसी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। इसमें गाइनोसियस में ढाई सौ से आपका तीन कलर चेंज कर लेते हैं ना पपाया जो।